दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको सफलता के पांच मूल मंत्र बताऊंगा, जो यदि आप अपनी खेती पर या फिर किसी अन्य व्यवसाय पर भी इम्प्लीमेंट करते हैं, उन्हें लागू करते हैं, तो आप यकीन मानिए आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता। और वीडियो के अंत में हम जानेंगे एक ऐसे पॉइंट को जो यदि आप करते हैं, और अधिकतर किसान करता है उसे, अगर वो आप भी करते हैं तो आप जो है कभी भी खेती पर सफल नहीं हो पाएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। यह आपका अपना चैनल है। इस चैनल पर जो भी आपको जानकारी दी जाती है, यदि वो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहला जो मूल मंत्र है वो है रिलैक्स रहना। हमें अपनी ज़िंदगी पर हमेशा रिलैक्स रहना चाहिए, शांत रहना चाहिए, क्योंकि जब आप शांत रहते हैं तो आप जो डिसीजन लेते हैं वो बहुत ही बढ़िया डिसीजन होते हैं। और जब आप अशांत होते हैं, जब आप घबराहट में होते हैं या आपको कोई परेशानी होती है, मान लीजिए किसी फसल में आपको नुकसान हो गया है और इसके बाद जो आप डिसीजन लेते हैं वो जल्दबाजी में लेते हैं, फिर आप नहीं देखते कि इसमें हम जो नई फसल लगा रहे हैं उसमें क्या हमें घाटा होगा या फिर मुनाफा होगा। किसी की भी बातें हमने सुनी और उसके आधार पर जल्दबाजी में कोई फसल का निर्णय ले लिया, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको बड़े शांति से, बड़ी धैर्यता से काम लेना है और पहली चीज़ों को समझना है। और दूसरी बात यह है कि कभी भी किसी दूसरी चीज़ पर, किसी दूसरे व्यक्ति पर या मौसम पर कहें हम, हमारी मिट्टी पर कभी भी हमें ब्लेम नहीं करना है। जो भी गलतियां होती हैं दोस्तों, वो तो खैर मौसम तो अपनी जगह में होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो जिम्मेदार होता है वो खुद किसान होता है। खुद किसान की नीतियाँ होती हैं। अगर हम अपनी गलती अगर खुद निकाल लेंगे तो लोग हमारी गलतियां नहीं निकाल पाएंगे और हम उन गलतियों को सुधार ही पाएंगे। लेकिन अधिकतर ये होता है कि लोग अपनी गलतियां नहीं निकाल पाते, दूसरे उन्हें जब बताते हैं तो बुरा लगता है फिर। इसलिए आपको अपनी गलतियां खुद निकालना है और उन्हें सुधारने की कोशिश करनी है और हमेशा शांति से, शांत दिमाग से आपको काम लेना है और निर्णय लेना है। दूसरा पॉइंट को जानें। दूसरा पॉइंट दोस्तों, परिवर्तन। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। चीज़ें बदलती रहती हैं, सारी चीज़ें एक जैसी नहीं हैं। पहले हम फ्लैट पानी देते थे सब्जियों पर, आज हम ड्रिप का उपयोग कर रहे हैं पानी देने के लिए, सिंचाई करने के लिए। कितनी सहूलियतें हैं। खाद देने में आसानी है। वाटर सॉल्युबल खाद आप चाहे तो हर दिन दे सकते हैं और आपको खाद देने में महज पाँच से दस मिनट लगते हैं। तो यदि आपने ये परिवर्तन नहीं किया होता, यदि सब्जी लगाने वाले किसानों ने यह परिवर्तन नहीं किया होता, तो बताइए क्या आसान होता चालीस से पचास एकड़ रकबे पर खेती करना, वो भी सब्जी की? नहीं। गेहूं की भी हम बात कर लें तो गेहूं पर भी जो फ्लैट पानी हम देते हैं मोटर से, क्या वो देना संभव है? एक व्यक्ति उसके पीछे लगता है। स्प्रिंकलर सेट या नोजल से अगर पानी देते हैं तो आपने शिफ्ट लगा दी, पाइप लगा दिए, नोजल चालू कर दिए, तो फिर आपको सीधा बदलने जाना है। एक व्यक्ति पचास एकड़ ज़मीन को भी कर सकता है। सिर्फ ड्रिप पर ही हमें सीमित नहीं रहना है। अब का जो समय आ रहा है वह सुरक्षित खेती, संरक्षित खेती की तरफ हमें बढ़ना पड़ेगा।
यानी हम जो ओपन फील्ड पर अभी फार्मिंग कर रहे हैं, हमें ज़रूरत है अब पॉली हाउस वगैरह या नेट हाउस वगैरह का उपयोग करने की। आपको समय समय पर चीज़ों को एडॉप्ट करना पड़ेगा, यानी कि उन्हें आत्मग्रहण करना पड़ेगा, तब आप जो है समझ पाएंगे कि चीज़ें और कैसे बेहतर हो सकती हैं। रासायनिक खेती भी ऐसी ही है। रासायनिक खेती के कारण हमें जो दोहन कर चुका है ज़मीन का, जो रासायनिक खाद हमने देकर और ज़मीन से जो उर्वरकता उठा ली है और जो उपज लेनी थी वो ले ली है, अब वो संभव नहीं है। अब हमें ऑर्गेनिक कार्बन जो है अपनी ज़मीन पर वापस देना होगा, नहीं तो महज पाँच से दस सालों के अंदर में आप देखेंगे कि आपकी जो ज़मीन है वो बंजर से भी बदतर हो जाएगी। आप जो खाद देते हैं उसका जो असर है अब वो बहुत ही कम हो गया है। हम वाटर सॉल्युबल खाद पहले दो किलो प्रति एकड़ देते थे, अब चार से पाँच किलो देते हैं, तो भी हमें वो रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं। आपको ऐसे आयाम, ऐसे जुगाड़ बनाने होंगे जिससे समय कम लगे, लेबर कम लगे, तो ये परिवर्तन आपको करना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट है चुनौतियों को स्वीकार करना। हम अगर एक ही पैटर्न पर चलेंगे तो आप देखेंगे कि हम जो है लोगों के साथ ही रहेंगे और बल्कि नीचे चले जाएंगे। आपको चुनौतियाँ स्वीकार करनी होगी। जो अगेती सब्जियाँ होती हैं उनमें चुनौतियाँ ज़्यादा होती हैं। ठंड के समय पर जैसे अभी आप देखें तो ठंड के समय पर हम चाहें तो अगेती कोई भी अगर फसल लगाते हैं, चाहे वो शिमला मिर्च हो, चाहे वो भिंडी हो, चाहे खीरा हो, यदि आप लो टनल बनाकर, हाई टनल बनाकर, क्रॉप कवर लगाकर, ठीक है, यदि ये पैटर्न अपनाकर आप संरक्षित खेती करके यदि कोई फसल उगा लेते हैं तो आप समय से पहले मार्केट पर अपनी सब्जी को दे पाएंगे। और जब मार्केट पर समय से पहले सब जो सब्जी आती है तो उसके रेट निश्चित हैं। लेकिन होता क्या है, आप जो है डर जाते हैं, आपको ऐसा लगता है कि हमने जो लागत लगाई है क्या वो वसूल हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। आपको एक कदम तो आगे बढ़ाना ही पड़ेगा। हाँ, चाय है वहाँ राय है, इसलिए आपको चुनौतियों को स्वीकार करना पड़ता है। काफ़ी किसान अभी भी जो है ड्रिप पर नहीं जा रहे हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि यार बहुत खर्चे होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आपको परिवर्तन लाना पड़ेगा और चुनौतियों को स्वीकार करना पड़ेगा। अभी के समय पर सबसे बड़ी चुनौती है मौसम। मौसम हम देख रहे हैं अभी कि बहुत ही ख़राब है। टमाटर जैसी फसलों की हालत ये है कि फंगस जनित इतने रोग आ रहे हैं, बैक्टीरिया जनित इतने रोग आ रहे हैं कि कुछ पूछिए मत। लेकिन फिर भी क्या करें, निकालना पड़ेगा हमें, क्योंकि अगर हम खेती करना छोड़ देंगे तो फिर क्या करेंगे बताइए आप। खेती हमें करनी पड़ेगी, लेकिन हमें उसका पैटर्न बदलना पड़ेगा। तो ये रहा हमारा तीसरा पॉइंट। यदि ये जानकारी आपको अच्छी लग रही हो, पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें। और ये फार्मूला ऐसा नहीं है ये खेती में ही सिर्फ आप इसको लागू कर सकते हैं, आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो तो आप अगर इन फार्मूलों को लागू करेंगे तो आप उस बिजनेस पर सफल हो जाएंगे। चौथा पॉइंट है हमारा अपने आप पर इन्वेस्ट करना। अब वो क्या होता है, आप मुंह उठाए और सब्जी की खेती करने चले गए, लेकिन आपने एक बार भी नहीं सोचा कि हम जब सब्जी की खेती कर रहे हैं, या चाहे वो टमाटर की हो चाहे मिर्च की हो, पहले हम कुछ उसे सीख लेते। हमने देखा सीखी लगा लिया टमाटर, दूसरा किसान टमाटर में अच्छे पैसे कमाए, हमने लिया और लगा दिया, भले ही हमें उसका नॉलेज बिल्कुल ना हो। तो ये आप बड़ी गलती करते हैं और ये आपको नहीं करना है। सबसे पहले आप छोटे स्तर पर खुद सीखें। टमाटर लगाना है, ठीक है, अच्छी बात है, पहले आप सीख लें, एक एकड़ पर लगाएं, सीख लें उसको पहले। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप उसमें कंफर्ट कंफर्ट हैं तो फिर आप जो है उसका विस्तार कर दें। आप एक एकड़ से लेकर पाँच एकड़, दस एकड़, आपको जितना भी करना है आप कर सकते हैं। कोई भी आप फसल लगा रहे हैं तो सबसे पहले उनके रोगों के बारे में जानें, उन पर क्या इंसेक्ट आते हैं उनके बारे में जानें, उनका सही समय क्या होता है लगाने का और हार्वेस्टिंग का भी, क्योंकि लगाने से कुछ नहीं होता। लगाने का सही समय यदि आपने ढूंढ भी लिया तो यदि वो हार्वेस्टिंग आपके गलत समय में आ रही है तो फिर आप क्या करेंगे, आपको पैसे नहीं मिल पाएंगे, रेट नहीं मिल पाएंगे मार्केट पर, तो भी आप फेल हो जाएंगे। तो आपको सबसे बड़ी बात यह है कि खुद पर इन्वेस्ट करना है, यानी कि आपको जो है सीखना पड़ेगा चीज़ों को। मैं एक बात बताता हूँ कि आप किसी भी एक फसल को पकड़ लें, कोई भी फसल, आप ये कहेंगे, आप यदि कहते हैं कि इस सब्जी के रेट हमें ज़्यादा मिलते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कोई भी सब्जी को उठा के मार्केट पे देख लेना आप, एक समय ऐसा आता है साल में कम से कम तीन से चार बार ऐसा होता है कि आपको उसके जो रेट हैं वो तीस रुपये चालीस रुपये ही मिलेंगे, और एक समय आता है कि पाँच रुपये बिकेगी वो। तो फसल में कोई खराबी नहीं है, खराबी है हम में। तो आपको जो भी फसल उचित लगती हो, जो आपके हिसाब से फिट बैठती हो, आप उसे जो है एक ऐसा मास्टर डिग्री उसमें हासिल कर लें कि आपको समझ में आ जाए कि हमें लगाना कब है, उसका उत्पादन कब लेना है, कि हमें रेट जो है बढ़िया मिल पाए, और उनके रोगों को आप समझ लें। आप यकीन मानिए, आप किसी भी एक फसल को चुन लें आप और उस पर आप जो है मास्टर हो जाएं, तो आपको सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन फिर वही बात आती है कि हमने देखा कि टमाटर पर रेट अच्छे मिले हैं, टमाटर लगाने लगे, आने वाले समय पर गोभी के अच्छे रेट मिले, गोभी लगाने लगे। तो ये आपको नहीं करना है, ये सबसे बड़ी गलती है। पांचवा और अंतिम पॉइंट है हमारा ये कि हमेशा हमें शांत रहना है। कोई भी नुकसान होता है, चाहे वो ओलावृष्टि हो, चाहे आपका रोग कोई आ जाते हों, बीमारियां आती हैं, मौसम गड़बड़ रहता है, वो आपके हिसाब से नहीं चलेगा, मौसम आपके हिसाब से नहीं चलेगा, प्रकृति आपके हिसाब से नहीं चलेगी, तूफान आपके हिसाब से नहीं आएंगे। वो नहीं देखा कि आपने टमाटर लगाया है कि नहीं लगाया है, वो तो बारिश होनी थी, हो गई अभी। अब उससे आप परेशान होकर ये तो बैठ भी सकते हैं कि हमको नहीं लगाना भी है टमाटर, मौसम बहुत ख़राब है, समय नहीं है।
ठीक है उसके लिए। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, आपको जो है चीज़ों के साथ में होकर चलना पड़ेगा। जो प्रकृति जैसी चल रही है, हमें थोड़े सुधार तो अपने आप में करने ही पड़ेंगे, जब हम जाके कहीं आगे सफल हो पाएंगे। तो ये पांच पॉइंट हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण पांच पॉइंट हैं ये, और ये किसी भी बिजनेस पर फिट हो सकते हैं। आप अपने जीवन पर यदि उन्हें उतारते हैं, यदि आप अच्छे से लागू करते हैं किसी भी फील्ड पर, तो आप यकीन मानिए इन पांच पॉइंटों के आधार पर आप किसी भी बिजनेस को अच्छे से रन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम जानते हैं वीडियो की विशेष बात। 99% किसान सबसे बड़ी गलती करता है एक। 99% किसान जो है इसी कारण से फेल होता है। और वो जो 1% किसान होता है वो यह गलती नहीं करता, इसलिए वो पास हो जाता है। जो बड़े किसान हैं, जो अच्छा आज इस, इस समय पर कर रहे हैं, वो सबसे बड़ी गलती एक जो होती है, जो हर किसान करता है, वो ये नहीं करता। वो क्या है? वो है टाल मटोल करना। आपको अभी स्प्रे करना था, बारिश अभी समाप्त हो गई, नहीं कल कर लेंगे, आज लेबर नहीं है, आज ये समस्या है, आज वो समस्या है, कल कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हमने तो अभी स्प्रे लिया था। ये जो टाल मटोल की जो समस्या है, ये आपकी जो आदत है, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है। एक कहावत तो आपने सुनी होगी, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, परल में परले होत है, बहुरी करेगा कब। ये जो दोहा है ये कोई गलत नहीं है। जो हमारे संत महात्मा थे उनने जो बातें लिखी हुई है, यह यदि आप हंड्रेड परसेंट यदि एक्यूरेट तरीके से यदि आप अपने आप में इम्प्लीमेंट कर लेते हैं ना, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। खेती पर सबसे बड़ी बात यही है। आज स्प्रे करना था, नहीं कर पाए हम, कभी ये समस्या आ गई, कभी ये समस्या आ गई, कभी हमारे पास समय नहीं रहा, कभी लेबर के पास काम ज़्यादा हो गया तो हम नहीं कर पाए। तो आपको ऐसे इंतज़ाम करके रखने हैं। खासकर मैं आपको बता दूं, सबसे पहला वो है आपका स्टेकिंग वगैरह, वो समय में होना चाहिए। दूसरा आपका स्प्रे। स्प्रे पर आपको बिल्कुल सौ टका जो है आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कब हमें किस दवा का इस्तेमाल कब करना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। उसकी जो टाइमिंग आपको फिक्स करके रखनी पड़ेगी। बारिश जैसे ही समाप्त होती है तो हमें ये नहीं देखना कि यार मौसम है, दवा भी ख़राब हो सकती है, वो तो हो सकती है, उसके चांस हैं बिल्कुल। लेकिन जो बड़ा किसान होता है, जो सफल किसान होता है, उसकी यही एक आदत होती है कि वह जो है डालता है दवा, मौसम गड़बड़ है, उसको लग रहा है, अगर मान लीजिए 50% चांस है बारिश होने के और 50% चांस है बारिश ना होने के, आप मोबाइल पर देख सकते हैं वेदर की क्या हाल है, मौसम के क्या हाल है, उसके हिसाब से आप दवा स्प्रे कर सकते हैं। तो किसी भी दवा का 100% रिजल्ट तो नहीं मिलता, तो वो ये दिमाग लगा के स्प्रे करता है कि यदि मान लीजिए बारिश थोड़ी बहुत हो भी जाती है और यदि 50% भी असर हो गया तो हमारी फसल तो बच जाती है।
दवा आप बाद में क्या करेंगे जब आपकी फसल पूरी ख़राब हो चुकी है तो, तो ये आपको रिस्क लेके चलना पड़ता है। दोस्तों, हमने आपको काफ़ी सरल तरीके से इन पांच पॉइंटों को बताया हुआ है। आपकी क्या राय है हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर लिखें। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।